देखो साओधी अरप के अंदर खजूरों को इस तरीके से पकाए जाता है ये जब पेड़ पर पीले हो जाते हैं तो ये तोड़कर लेकर आते हैं और ये गरम पानी में इनको उबाला जाता है क्योंकि पीले खजूर खाने में कुछ अलग इनका टैस्ट होता है अगर आप लोग पीले खजूर खाओगे तो आपका मुझे खराब हो जाएगा क्योंकि ये खाने में इनका टैस्ट अलग होता है मीठे नहीं होते हैं जब तक इन खजूरों को पानी के अंदर उबाला नहीं जाता है तब तक ये खजूर खाने में अच्छा नहीं लगता है जब ये उबाल कर तैयार हो जाता है तो इसको धूप में सुकाया जाता है जब तक ये धूप के अंदर सूप नहीं जाता है जब ये सूप जाता है तो ये की गिरी करके ये लोग चेक करते हैं और ये सूप कर रेडी हो जाता है तो ये बोरियों भर कर जो है मार्किट में ले आते हैं और बेज देते हैं फिर बाद में हम जैसे लोग होते हैं, इनको खरीदते हैं, और ये जब हम खाते हैं इनको बाद में, तो इनका टैस्ट और भी बढ़िया हो जाता है, देखलो इस तरीके से सौधी अरप के अंदर खजूरों को पकाए जाता है, अच्छी तरीके से, जो हम सब लोग खजूर और ये सौधी का खजूर जो है, खाने में भोती बढ़िया होता है, एक नमबर का खजूर मिलता है, कभी आप लोग सौधी गए हो, कभी आप लोग पेड़ पास तोड़कर खजूर खाया है, अगर खाया हो तो मुझे कमिंट करके जरूर बताना है, इस वीडियो को जादे जादे सेर जरूर कर देना, ताकि लोग को पता चले के खजूर किस तरीके से पेड़ पास तोड़े जाते हैं, किस तरीके से इनको पानी के अंदर उबाला जाता है, और बाद में जो है, इनको बोरी में करके जो है, मार्कीट में बेच दिया जाता है, और बाद में हम अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना और ऐसी इंट्रस्ट वीडियो देखने के लिए अपने भाई को फॉलो कर लेना थैंक्यू गाईस